दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनको मार्जिन के बारे में ज़्यादा चीज़ें पता नहीं होती और उस कारण वो अपना नुकसान करा लेते हैं। अगर आपको ये बातें नहीं पता तो पहले प्रॉपर चीज़ें सी समझ जाओ कि काम होता कैसे है, कितना हमें पैसा चाहिए होता है और कितना हम उसको यूज़ कर सकते हैं। इस चीज़ के लिए इस वीडियो के अलावा कोई और वीडियो देखने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। आइए शुरू करते हैं वीडियो को। और यहाँ पर सबसे पहले मैंने सर्च किया गूगल के ऊपर कि भाई ZERODHA मार्जिन कैलकुलेटर। देखो, बेस्ट ब्रोकर के साथ काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो मेरे लिए ZERODHA सबसे बेस्ट काउंट होता है। तो मैं यहाँ पे काम करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पे कितना मार्जिन लगता है वही मार्जिन सब जगह पे अवेलेबल होगा, क्योंकि सेम मार्जिन यहाँ पे रूल आ चुका है सेबी की तरफ से। तो अब आपको सब जगह पर सेम मार्जिन मिलने वाला है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आने वाला। सो आइए यहाँ पे समझ लेते हैं कैसे क्या क्या चीज़ें होने वाली है। देखो दोस्तों, मैं सबसे पहले यहाँ पे सर्च करूँगा और यहाँ पे हमारा मार्जिन कैलकुलेटर एक है, उसको ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने मार्जिन कैलकुलेटर ओपन किया। आप बेसिकली जब ओपन करते हो तो यहाँ पे आप नोटिस करोगे, यहाँ से आप लाइक ब्रोकरेज कैलकुलेटर भी ओपन कर सकते हो। इसकी लिंक मैंने ऊपर आई बटन में दी है कि कैसे ब्रोकरेज कैलकुलेट करते हैं, क्या-क्या चीज़ें होती हैं। वो वीडियो एक डिसेंट अमाउंट होगी जो नॉलेज आपको गेन कर देगी। यहाँ पे मार्जिन कैलकुलेटर की बात की जाती है। मार्जिन का मतलब समझो, मान लो आपके पास केवल और केवल हज़ार रुपये हैं, तो हज़ार रुपये में आप कितना सामान खरीद सकते हो। ये है असली मतलब मार्जिन का, कि आपको कितने टाइम का कह सकते हो उधार मिलेगा अगर आप इंट्राडे में काम करते हो, या कोई चीज़ कितने की आती है जिसको आप डिलीवरी में लेकर चल सकते हो, कितना आपको वहाँ पे प्रॉफिट काउंट होगा। देखो, इसके लिए बहुत सिंपल सा तरीका है। सबसे पहले मैं काम करता हूँ इक्विटी के अंदर। इक्विटी में कैसे कैसे काम होगा आपको पता है। इक्विटी में दो तरीके से काम किया जाता है। First will be delivery basis. Delivery basis का मतलब क्या हुआ कि आपने आज खरीदा और इसको आप कितने दिन में करना चाहते हो, लाइक आप इसको एक महीने, दो साल, तीन साल, इतना लंबा ले जाना चाहते हो। तो इसके लिए तो सिंपल सा फॉर्मूला है कि आपको वहाँ पे फुल फंड पे करना पड़ता है। अगर कोई स्टॉक हंड्रेड रुपीज़ का है तो आपको पूरे हंड्रेड रुपीज़ वहाँ पे उसको पे करने पड़ेंगे उसका मालिक बनने के लिए। अब वो आप लॉन्ग टर्म के लिए उसके मालिक बन चुके हो। दूसरी चीज़ काउंट होती है इंट्राडे। अब इंट्राडे में क्या होता है, इंट्राडे में आपको मार्जिन मिलता है। मार्जिन मीन्स आपको उधारी मिलती है। इंट्राडे का रूल सिंपल सा होता है कि आपको सुबह, अगर मैं बात करूं, सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट से लेकर शाम को तीन बजकर पंद्रह मिनट तक ट्रेड करनी है। अगर इस ट्रेडिंग टाइम के अंदर आपको प्रॉफिट काउंट हुआ तो आप ट्रेड बंद करके निकल सकते हो, और लॉस नुकसान हुआ तो भी आपको निकलना पड़ेगा। इसके लिए आपको उधारी मिल जाती है। उधारी का मतलब अगर मान लो कोई चीज़ सौ रुपये की है, सो आपको अगर आपके अकाउंट में केवल बीस रुपए हैं तो भी आप उस चीज़ के मालिक बन जाते हो। अब होगा क्या, जो प्रॉफिट बनेगा वो सौ रुपये पे बनेगा। मान लो सौ रुपये पे प्रॉफिट बना दस रुपये का, तो आपका account with in a day बीस रुपये तो आपके पास थे, प्लस सौ रुपये के ऊपर दस रुपये का प्रॉफिट बना, तो दस रुपये और जुड़ गए तो थर्टी रुपीज हो गए। अब इसका नुकसान भी होता है। नुकसान ये होता है, अगर जो नुकसान हुआ तो वो सौ रुपये के ऊपर होने वाला है, तो अगर वहां पे दस रुपये का नुकसान हो जाता है तो आपका अकाउंट जो है वो बीस रुपये से सीधा दस रुपये भी बच सकता है। तो यहाँ पे पैसा डबल भी हो सकता है, यहाँ पे पैसा आधा भी हो सकता है। तो ये थोड़ी प्रॉब्लम है, तो हमें ध्यान देना है कि कितना हमें यहाँ पे मार्जिन मिलता है।
नॉर्मली इंट्राडे के अंदर अभी कोई भी स्टॉक हो तो उसके अंदर आपको फाइव टाइम का लीवरेज, मतलब पाँच टाइम तक का आपको सामान देना पड़ सकता है। कह सकते हो कि जितना पैसा हमें चाहिए वो फाइव टाइम काउंट होगा उस चीज़ का। कैसे? अगर मान लो कोई चीज़ सौ की है तो हमें बीस देने पड़ रहे हैं। इसी तरीके से कोई बड़ी क्वांटिटी की चीज़ है लाइक हज़ार रुपये की, तो आपके अकाउंट में दो सौ रुपये होने चाहिए उस ट्रेड को डालने के लिए। ठीक है, ये चीज़ आप इजीली ZERODHA के ऊपर जाकर भी देख सकते हो। ये मैंने ZERODHA का अकाउंट है। ठीक है, माफ़ करना वीडियो बनाने का टाइम दिन में नहीं मिल पाया तो रात के तीन बजे वीडियो बनाई जा रही है, but it's okay, knowledge gain होनी चाहिए, मुद्दा ये है। सो यहाँ पे हम क्या करेंगे, लाइक कोई भी स्टॉक चूज़ कर लेते हैं। मैं एग्जांपल के तौर पे दिखाना चाहूँगा, S B I N choose कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे डाला, यहाँ पे दो हमारा लाइक एन एस ई और बी एस ई होता है, तो हमने यहाँ पे एन एस ई चूज़ किया और कर दिया। अब यहाँ पे जो इसका प्राइस है मैं देखना चाहूँगा कितने पैसे मुझे लगेंगे। अगर मैं इंट्राडे की बात करूँगा तो इंट्राडे में केवल और केवल मुझे फाइव टाइम का लीवरेज मिल रहा है। देख रहे हो यहाँ पे लिखा आ रहा है फाइव टाइम का, तो एक सौ ग्यारह रुपये और साठ पैसे अगर मेरे अकाउंट में है देन डेफिनेटली मैं क्या कर सकता हूँ, इसको बाय करके चल सकता हूँ। बट अगर मैं सी एन सी में बात करता हूँ तो सी एन सी का मतलब है हमें पूरा पैसा चुकाना पड़ता है जितने का वो स्टॉक होता है। I wish कि ये बात क्लियर हो गई होगी इक्विटी मार्केट के लिए। अब बात करते हैं सेकंड स्टेप। अब हम बात करेंगे इक्विटी के अलावा नेक्स्ट जो होता है हमारा F N O. F N O की बात करें तो एफ एन ओ का मतलब हुआ इक्विटी फ्यूचर और फ्यूचर एंड ऑप्शंस। तो इक्विटी फ्यूचर की मैं बात करूं तो यहाँ पे क्लिक किया। मान लो मैं उसके फ्यूचर में काम करना चाहता हूँ, तो अगर मान लो मैं एस बी आई में काम करना चाहता हूँ तो मैं पहले यहाँ पे S B I N search कर लेता हूँ। S B I N search किया तो हमें पता होना चाहिए कि मैंने पहले भी आपको बहुत बार बताया है कि फ्यूचर्स के अंदर जब हम काम करते हैं तो हमारे पास तीन महीने के कॉन्ट्रैक्ट नोट अवेलेबल होते हैं, हम उनके अंदर ट्रेड कर सकते हैं। अब यहाँ पे नोटिस करो कि हमें कितने मार्जिन की ज़रूरत पड़ेगी, अब कितने का क्या प्रोडक्ट बैठता है पहले वो समझो, लॉजिक बहुत ज़रूरी है समझना। सबसे पहले मैंने क्या किया, कैलकुलेटर ओपन किया। हमें पता होना चाहिए कि जब हम फ्यूचर में काम करते हैं तो लॉट में काम करते हैं, नंबर ऑफ लॉट्स की ज़रूरत पड़ती है। तो सबसे पहली बात आती है अभी कितने का लॉट है। अगर हम एस बी आई का देखें तो यहाँ पे लिखा है ना फिफ्टीन हंड्रेड लिखा है, इसी तरीके से हर स्टॉक के बारे में आपको पता लग जाएगा। तो मैंने क्या किया, फिफ्टीन हंड्रेड यहाँ पे लिखा, मल्टीप्लाई किया कि कितने का प्राइस है। प्राइस अभी चल रहा है इसका five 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 point seven, so five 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 point seven मैंने इसको मल्टीप्लाई किया। सो टोटल जो मेरा मल्टीप्लाई करके प्राइस बैठा कि भाई कितने का माल है अगर हम इसको बाय करके चलना चाहते हैं, तो ये आठ लाख तैंतीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये का माल बैठा। बट दोस्तों इतने सारे पैसे तो होते नहीं है, सिंपल सी बात है। अगर हम उसकी डिलीवरी में काम करना चाहते हैं, नॉर्मल डिलीवरी में, तो हमें उसका thirty six, thirty seven percent हिस्सा एक्सचेंज को देना पड़ता है। ये क्या है, इसको सिक्योरिटी बोल सकते हो कि अगर कुछ नुकसान हुआ तो भाई हम इसमें से आपका ले लेंगे। सो अगर हम देखें इसका थर्टी सेवन परसेंट में इसको देखूं तो लाइक थर्टी सेवन परसेंट हम इसको करें और इसको तो कितना बैठा, तो वही यहाँ पे काउंट होगा कि तीन लाख आठ हज़ार के आसपास हमें यहाँ पे फंड की ज़रूरत पड़ने वाली है। जैसे मैंने दिखाया ना निकाल कर, इसी तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हो कि भाई इतने का स्टॉक्स था, इतने नंबर ऑफ लॉट साइज है, तो मल्टीप्लाई करो कितने का सामान हुआ और कितने टाइम का उसमें नॉर्मल में मार्जिन रेट मिल रहा है, थर्टी सिक्स परसेंट का है तो भाई थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो। तो ये हुआ फ्यूचर में काम करने का तरीका। इसी तरीके से मैं यहाँ पे आपको ऐड भी करके दिखा देता हूँ एक बार कि कैसे करना है, ताकि कंफ्यूजन आपको बिल्कुल भी ना हो, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे क्या किया, S B I N search किया और उसका फ्यूचर देखा, तो मैंने सितंबर मंथ का फ्यूचर ऐड कर लिया। ऐड करने के बाद मैं इसको बाय करना चाहता हूँ, तो बाय करने के लिए पंद्रह सौ का एक लॉट होता है, ओवरनाइट करूं या फिर इंट्राडे करूं तो पैसे बराबर ही लगते हैं, ये बात ध्यान रखो। तो मैंने ओवरनाइट किया तो ओवरनाइट के अंदर भी इतने ही पैसे लगे, क्योंकि सेबी के रूल के अनुसार अब केवल उतना ही मार्जिन मिलेगा जितने की सच में ज़रूरत होती है। मार्जिन रूल के कारण ये प्रॉब्लम आई। अब आप यहाँ पे देखोगे तो हमें कितने फंड की ज़रूरत पड़ रही है, तीन लाख छः हज़ार की ज़रूरत पड़ रही है। फ्यूचर में अच्छी बात ये होती है कि हम ऑप्शन सॉरी हम इक्विटी को तो सेल करके नहीं चल सकते लॉन्ग टर्म में। अगर हम इसको सेल करके चलना चाहते हैं तो भी हमें कुछ उतने ही फंड की ज़रूरत पड़ने वाली है। मतलब अगर कोई चीज़ नीचे गिर रही है तो हम वहाँ पे शॉर्ट सेलिंग करके भी पैसा बना सकते हैं। क्लियर? सो ये हुआ दूसरा पॉइंट। अब चलते हैं तीसरे पॉइंट के ऊपर कि भाई हम ऑप्शंस में काम करना चाहते हैं तो ऑप्शंस में क्या चीज़ें चाहिए होती हैं, चलो वो समझ लेते हैं। यहाँ पे हम एफ एन ओ में क्लिक कर लेते हैं और एफ एन ओ पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे क्या होता है, मार्जिन रूल बना रखा है। यहाँ पे मान लो मैं एक्सचेंज चूज़ करता हूँ, मैंने बोला भाई एन एफ ओ के अंदर काम करना चाहता हूँ, मैं यहाँ ऑप्शंस में काम करना चाहता हूँ, कॉल कर लिया, स्ट्राइक प्राइस में कुछ भी डाल देता हूँ, लाइक फाइव फिफ्टी डाल दिया, नेट क्वांटिटी जो उसका लाइक कह सकते हो लॉट साइज होता है वो, तो मैं बाय करना चाहता हूँ तो अच्छी बात, बाय करने का मतलब होगा जितनी हमारी क्वांटिटी है मल्टीप्लाई कर देंगे हम स्ट्राइक प्राइस से तो उसका प्रीमियम निकल जाएगा। सिंपल सी बात है, जब हम बाय करके चलते हैं तो बाय करने पर हमें केवल केवल क्या देना पड़ता है, हमें देना पड़ता है जो उसकी मल्टीप्लिकेशन बैठती है कि भाई कितने का वो सामान था और कितने नंबर ऑफ लॉट हैं, ठीक है, उसका जो प्राइस निकल के आया वो हमें वहाँ पे फाइनल पे करना पड़ता है। असली प्रॉब्लम तब आती है जब उसको हम शॉर्ट करके चलना चाहते हैं, क्योंकि शॉर्ट करने में ज़्यादा पैसा रिक्वायर्ड होता है। तो मैंने यहाँ पे सेल पे क्लिक किया, इसको ऐड किया, तो आपको यहाँ पे अभी ये कर नहीं रहा है या तो कोई प्रॉब्लम दिखा रहा है, तो यहाँ पे आपको फंड की जो ज़रूरत पड़ती है वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा फंड रिक्वायर्ड होता है। आई थिंक रात के समय तीन बज रहे हैं, तीन बजकर सत्ताईस मिनट हुए हैं, इस कारण ये इसको अपडेट नहीं कर पा रहा है। आप खुद ब खुद चेक कर लेना अपने आप जाकर कि कितना पैसा चाहिए होता है, ठीक है। देन हम थर्ड चीज़ पे आते हैं। थर्ड चीज़ क्या थी हमारी, करेंसी मार्केट। तो करेंसी में कितने फंड की ज़रूरत पड़ती है, क्या ज़रूरत पड़ती है, वो मैंने आपको कई बार बताया भी है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे सर्च करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बोला हुआ है पहले से ही कि करेंसी में सबसे कम हमें फंड की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि हमें यहाँ पे टोटल फोर्टी टाइम्स तक का लीवरेज मिल जाता है। मतलब आपको मैं समझाना चाहूँगा कि अगर आपके पास केवल और केवल लाइक टू थाउजेंड रुपीज़ हैं तो आप 80,000 के मालिक बन सकते हो। इससे ज़्यादा I don't think कि किसी और सेगमेंट के अंदर आपको मिलता भी होगा जिसको लीवरेज बोलते हैं। मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे सर्च किया, मैंने सर्च किया U S D I N R. So U S D I N R मैंने सर्च किया तो हमने यहाँ पे देखा कि यहाँ पे थ्री मंथ के कॉन्ट्रैक्ट नोट्स अवेलेबल हैं लाइक एंट्री एग्जिट के लिए। तो यहाँ पे कितने फंड की ज़रूरत है, तो केवल 1834 की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर आप एक लॉट में काम करना चाहते हो, एक लॉट का मतलब होता है कि हम एक हज़ार डॉलर, एक लॉट का मतलब सिंपल सी बात है कि हम एक हज़ार डॉलर को बाय या सेल करके चलना चाहते हैं। तो एक हज़ार डॉलर की वैल्यू इसके अनुसार कितनी निकलनी चाहिए, seventy nine thousand sixty six zero. So ये इतने का माल आपको केवल अट्ठारह सौ चौंतीस रुपये में आप उसके मालिक बन जाते हो। तो इससे ज़्यादा लीवरेज कहीं और नहीं मिलता। इसको आप आसान तरीके से भी चेक कर सकते हो। कैसे, आप यहाँ पे जाओगे अपने ZERODHA के ऊपर और जाने के बाद में आप यहाँ पे सितंबर मंथ है तो हम बाय पे क्लिक कर लेंगे। हम यहाँ पे एक लॉट में करना चाहते हैं तो एक लॉट की वैल्यू की बात की जाए तो ये दिखाई रहा है कि अट्ठारह सौ बहत्तर रुपये की हमें ज़रूरत पड़ने वाली है। और अगर हम दस लॉट में काम करेंगे तो दस लॉट में और भी सिंपल है, like eighteen thousand seven hundred twenty eight rupees हमारे अकाउंट में होनी चाहिए अगर हम इसको बाय करके चलना चाहते हैं। और currency मार्केट की अच्छी बात यह है कि आप इसको बाय करके ही चलेंगे तो भी उतना चाहिए होता है, उसको सेल करके चलेंगे तो भी उतना ही चाहिए होता है, तो भी उसमें कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। ये अपडेट इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि वीडियो बहुत लेट नाइट बनाई जा रही है, बट प्राइस उतना ही होता है। ठीक है, इसको हम कट कर लेते हैं। चलो नेक्स्ट समझ लेते हैं कि कौन सा बचा। नेक्स्ट बचा हमारा, और करेंसीज भी हैं, उनको आप खुद ब खुद यहाँ पे जाके ना जब लगाओगे चेक करके देख लेना कितना कितना चाहिए होता है। जैसे इसके लिए चौबीस सौ रुपये चाहिए होते हैं, यूरो के लिए, जीबीपी के लिए हमें केवल बत्तीस सौ रुपये, सबसे ज़्यादा हमें जीबीपी में चाहिए होता है क्योंकि वहाँ पे थोड़ी बड़ी मूवमेंट आती है। फिर बात करें हम जेपीवाई की, तो जेपीवाई के अंदर हम बाईस सौ रुपये के आसपास चाहिए होते हैं। इसी तरीके से जब हम ऑप्शंस को बाय करके चलते हैं तो बाय करने का मतलब हुआ कि जितना क्वांटिटी है मल्टीप्लाई बाय प्राइस, तो वो तो हमें उतना चाहिए होगा। बट जब हम इसको शॉर्ट करके चलना चाहते हैं ना ऑप्शन को, तब हमें बहुत ही कम फंड की जरूरत पड़ती है। बात ध्यान रखो, ये केवल आपको जो ऑप्शन मिल पाता है कि भाई ऑप्शन को शॉर्ट करके चलना चाहता हूँ वो भी कम प्राइस के अंदर, ये currency में ही कर सकते हो। किसी और जगह पर आप इतने कम प्राइस के अंदर ऑप्शन को शॉर्ट करके नहीं चल सकते, ये बात ध्यान रखो। ठीक है, सो ये हुई बात। अब बात करते हैं नेक्स्ट हमारा जो है वो है कमोडिटी मार्केट। कमोडिटी मार्केट के लिए देखो, मैं कमोडिटी मार्केट में काम नहीं करता, बट फिर भी आप यहाँ पे आओगे तो ईजिली देख पाओगे एल्यूमिनियम में फाइव मीट्रिक टन का लॉट साइज है हमारा। इसके लिए हमें कितना पैसा चाहिए होगा, नाइन्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ चाहिए होगा। कॉपर के लिए टू पॉइंट फाइव मीट्रिक टन के लिए like one lakh fifty seven thousand eight eighty eight fifty eight rupees चाहिए होगा। इसी तरह क्रूड ऑयल की बात करें तो यहाँ पे बैरल की बात करें तो दो लाख चौबीस हज़ार में एक लॉट हमारा आता है। ठीक है, सो ये हुई बात। उसके बाद गोल्ड की बात करें, लोग कहते हैं ना गोल्ड खरीदना, तो अगर आप एक किलो गोल्ड खरीदना चाहते हो तो आपको चार लाख बयासी हज़ार तीन सौ छियासी रुपये आपके Demat account में रखने होंगे। इससे क्या होगा, आप एक किलो गोल्ड के मालिक बन जाओगे, जबकि एक किलो गोल्ड आता है कितने का, अप्रोक्स 48 लाख रुपीज़, 50 लाख रुपीज़ का। सो आपको केवल यहाँ पे 10% का फंड देना पड़ रहा है। पर हाँ, ध्यान रखो, अगर नुकसान हुआ तो आपका जो ये ये वाला मेन फंड है ना, इस वाले पैसे में से गायब होने <laughs> चालू हो जाएंगे, ठीक है। प्रॉफिट लॉस बहुत जल्दी जल्दी दिखाई देता है। इसी तरह आप गोल्ड मिनी में काम कर सकते हो, गोल्ड पीटल में काम कर सकते हो, लेड में काम कर सकते हो। आपकी पर्सनल चॉइस है, आप किसी में भी बेसिकली काम कर सकते हो। मेरा काम था, उसमें कितना पैसा लगता है वो आप यहाँ से इजीली देख सकते हो। यही पैसा लगता है, जितना दिखाया जाता है ना दोस्तों उतना ही लगता है। बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन रहता है कि दिखता कुछ है मिलता कुछ है, ऐसा कुछ नहीं होता। आज तक मेरे साथ कभी ऐसा नहीं हुआ। ऐसी नेचुरल गैस की बात करें तो one lakh ninety two thousand की ज़रूरत पड़ती है। और अगर मैं बोलूँ one lakh ninety two thousand में अगर आप करेंसी में काम करोगे सो मंथली आराम से पंद्रह से बीस हज़ार रुपये निकाल पाओगे, कोई बड़ी बात नहीं है। जबकि यहाँ पे निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि यहाँ पे जो मूवमेंट्स हैं उनको बहुत ज़्यादा मुश्किल से आप कैच कर पाओगे। इसी तरीके से आप जिंक में काम कर सकते हो जिसमें आपको one lakh ninety three thousand की ज़रूरत पड़ती है। सिल्वर की बात करें तीस किलो के अंदर तो आपको two lakh five thousand four rupees की ज़रूरत पड़ती है। तो ये हमारा लीवरेज है कि हमारे पास कितना पैसा होना चाहिए अगर हम किसी चीज़ में काम करना चाहते हैं। इससे ज़्यादा कम की कोई ज़रूरत नहीं है, बेसिकली इतना ही चाहिए होता है, सिंपल सी बात है। तो ये सारे के सारे जो सेगमेंट है ना, इनके अंदर आप देख रहे हो F N O, F N O का मतलब हुआ कि भाई ऑप्शंस, ऑप्शंस में कॉल और पुट होते हैं, कॉल और पुट होते हैं, पी कॉल यूरोपियन और पुट यूरोपियन। तो कॉल को जब बाय करके चलते हैं तो, तो पता ही है हमें प्रीमियम पे करनी पड़ती है कि भाई जितने का स्ट्राइक प्राइस चल रहा है अभी वो मल्टीप्लाई बाय लोट कर दो, जितना प्रीमियम आया हमारा उसको आप पे कर दो, आप उसके मालिक बन जाते हो। शॉर्ट करना चाहते हो तो शॉर्ट करने में थोड़ा एक्स्ट्रा फंड लगता है, वो चीज़ मैंने आपको बताई। उसके बाद में नेक्स्ट स्टेप आता है इक्विटी फ्यूचर्स। इक्विटी मार्केट में हम क्यों काम करते हैं? इक्विटी में काम करते हैं क्योंकि हमें लगता है कि भाई इक्विटी सबसे आसान है। एक्चुअल में इक्विटी में वो लोग करते हैं जो अनजान होते हैं। मान लो कोई रिटायर्ड हुआ बेचारा इंसान सिक्सटी प्लस होने के बाद में, अब क्या है उसको ये नहीं पता, उसको तो केवल नौकरी करना पता था, उसने नौकरी की, अपनी ज़िंदगी अच्छे से निभाई, जो उसके कर्तव्य बेसिकली बोल सकते हो जॉब में थे उसने की है, बट उसको इन्वेस्टमेंट नाम की चीज़ कुछ नहीं आती। उसको लगता है कि मुझे एस बी आई के शेयर खरीदने हैं तो मैं इक्विटी में खरीद के डाल देता हूँ, तो वो उसकी पर्सनल चॉइस है। बट अगर कोई समझदार इंसान होगा तो वो इक्विटी में काम कभी भी नहीं करेगा, वो केवल और केवल इक्विटी फ्यूचर में काम करेगा। कॉमन सी बात है, क्योंकि उसको वहाँ पे पता होगा कि वहाँ पे आप वो बाय करके भी चलेगा तो भी प्रॉफिट कमा सकता है नीचे से ऊपर की तरफ जाते हुए, और ऊपर से नीचे की तरफ अगर वो शॉर्ट कर देता है कि उसको लगता है नीचे गिर जाएगा, तब भी वो नीचे आते हुए प्रॉफिट कमा सकता है। तो इस कारण इक्विटी में I don't think कोई काम करता है। अगर कोई कर रहा है तो मैं समझ जाता हूँ कि वो बहुत ही बेचारा नया इंसान है, उसको प्रॉपर नॉलेज नहीं है मार्केट के बारे में, तो ये कारण है। और हाँ, इक्विटी में वो लोग भी काम करते हैं जो 10 शेयर 20 शेयर को खरीद के चलना चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि इक्विटी फ्यूचर में जब हम काम करते हैं तो वहाँ पे हमें लॉट्स में वर्क करना पड़ता है। जैसे कि एसबीआई का मैंने बताया कि मिनिमम 1500 शेयर्स आपको खरीदने ही खरीदने हैं, जबकि इक्विटी में ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, वहाँ पे आप दस लॉ दस शेयर बीस शेयर भी खरीद के चल सकते हो।
चलो उसके बाद में नेक्स्ट स्टेप जो था हमारा कमोडिटी हो गया पूरा कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं। मैं खुद काम नहीं करता हूँ तो मैं भी आपको एडवाइस नहीं दूंगा, बाकी कितने पैसे लगते हैं आप खुद समझ सकते हो। इतने पैसे हैं तो फिर तो यार तुम करेंसी या फिर ऑप्शंस में जाके शॉर्ट करोगे ना। उसके बाद बात आती है करेंसी मार्केट की। तो करेंसी के बारे में मैंने आपको बता दिया, यहाँ पे कोई इक्विटी नहीं होता, यहाँ पे फ्यूचर्स में ही काम किया जाता है। फ्यूचर्स में काम करने का फ़ायदा हमें बता ही दिया कि हम बाय करके भी चल सकते हैं, शॉर्ट करके भी चल सकते हैं। प्लस यहाँ पे लॉन्ग टर्म में काम होता है, प्लस लो फंड की ज़रूरत पड़ती है एंड थोड़ा सा कह सकते हो लो रिस्क होता है, रिस्क बहुत कम होता है, प्रॉफिट होने के चांसेस काफ़ी अच्छे होते हैं। सो, इस कारण आप करेंसी पे भी फोकस कर सकते हो। सो, ये सारा का सारा जो था मैंने ZERODHA से बताया और मैं फिर बोलूँगा आपको बेस्ट इंसान के साथ और बेस्ट ब्रोकर के साथ ही काम करना चाहिए। कॉमन सी बात आती है, अगर बेस्ट अवेलेबल है तो बेस्ट के साथ करो, नहीं अवेलेबल है तो उससे नीचे वाले के साथ करो। तो इसके अलावा किसी और के साथ करोगे भी तो यही सारा चीज़ होता है, ठीक है, क्योंकि ये सेबी के रूल है, ये किसी एक के रूल नहीं है। पहले क्या होता था, जो दूसरे ब्रोकर होते थे वो बहुत ज़्यादा लीवरेज दिया करते थे या फिर बहुत कम पैसे में आप मालिक बन सकते हो बहुत बड़ी चीज़ों के, बट अभी ऐसा पॉसिबल नहीं है। अभी का सीन ऐसा है कि सबको सेम कर दिया गया है, तो रूल्स एंड रेगुलेशन सबके सेम है, तो आप सबसे बेस्ट वाले के साथ जा सकते हो। प्लस अगर आपका अभी तक के डीमेट अकाउंट ओपन नहीं है तो मैंने नीचे लिंक भी दी है, आप वहाँ पे अपना अकाउंट ओपन करोगे तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हमारी तरफ से और मेरी टीम की तरफ से सपोर्ट दिया जाता है एंड आपकी हेल्प की जाती है आपको प्रॉपर नॉलेज गेन कराने के लिए, जिससे कि आप शेयर मार्केट में कुछ ग्रो कर पाएँ और अपना एक कैरियर क्रिएट कर पाएँ stock market के अंदर, जो कि बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव काउंट किया जा सकता है। क्लियर? सो ये सारा तरीका था कैसे हमें निकालना है, क्या क्या चीज़ें करनी है। बाकी मैंने आपको आई बटन के अंदर वीडियो दी हुई है क्या क्या ब्रोकरेज लगते हैं, मतलब कौन कौन से खर्चे होते हैं। ये तो कमाई की बात हो गई, ये तो पैसे की बात हो गई कि कितना पैसा देना पड़ता है, बट हमें कमाई होगी तो कितना हमें वहाँ पे कह सकते हो सरकार को देना है। उसके लिए आपको क्या करना है, इसी जगह पे थ्री डॉट दिख रहा है ना, यहाँ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको ब्रोकरेज कैलकुलेटर पे क्लिक करोगे तो ये सारा का सारा ब्रोकरेज वाला पार्ट खुल जाएगा। बहुत ही आसान है। और अगर आप ये भी नहीं करना चाहते तो आप सीधा ऊपर आई बटन में वीडियो मैंने डाल दी है, वो वीडियो देख लो। उसके अलावा किसी और वीडियो को देखने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। बहुत अच्छे से मैंने ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट की वीडियो बनाई है, वो आपको प्रॉपर सारा नॉलेज दे देगी, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, मेरा काम पसंद आया तो नीचे प्लीज़ कमेंट करना एंड वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। मुझे आप लोगों की अभी थोड़ी सी ज़रूरत है चैनल को ग्रो करने के लिए, बिकॉज मैं जानता हूँ अगर मेरे चैनल पे केवल ऐसे सौ लोग हैं जो सच में मुझे ग्रो करवाना चाहते हैं, मेरी मदद करना चाहते हैं, और वो शेयर लाइक सब्सक्राइब करते हैं, देन डेफिनेटली चैनल बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। एंड आई विश कि मैं आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियो क्रिएट कर पाऊँ जिससे कि आपको आपकी फाइनेंशियल नॉलेज गेन हो और आप भी फाइनेंस सेक्टर में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे पाएँ, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर। किसी को भी किसी तरीके का कोई क्वेश्चन है, मैंने नीचे नंबर भी दिए हैं, प्लस आप नीचे कमेंट करके मुझसे बात कर सकते हो, मैं पर्सनली आपके कमेंट का जवाब ज़रूर दूंगा। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर।